हेलो फ्रेंश नमस्कार आपको किस तरह से हमने लेडिस पूरी स्बेटर बनाया है तो यह मैंने बैक का भाग बनाया हुआ है यह जो बोडर कट जाये नहीं यह मैंने इसकी प्लोड की हूए यह पहले आप अहां से देख सकते हैं यह मैंने हंडर्ड फंतेस में डाले हैं बोर्डर में मैंने 11 नमबर की नीडल यूज की है और बोर्डर के बाद 10 नमबर की नीडल से हमने इसे बनाया है तो यह दिखे इसकी लेंद्ध यहां से लिखे यह मूंडे के हमने कटिंग किये यहां तक 19 इंच तक 19 इंच तक इसे बनाया है यहां तक यहां से लिखे यहां तक और फिर हमने यह मूंडे की इसकी कटिंग दी है यह मूंडे की कटाई जो है पांच तीन दो एक की की हुई है क्योंकि मेरे पास फंदे जो इसमें कम है अगर आपके पास फंदे जादा है जैसे एक सो दास है एक सु पंद्र है तो आप पांच चार तीन दो एक की की करें और यह दिखी जो मैंने घटाई की हुई है बिल्कुल स्मूथ हाया इसमें देख सकते हैं यह इस तरीके से यह घटाई में आपको बताऊंगे कि किस तरह से डाली है कि दोनों साइड से मूंदे बनाने के बाद आप ऐसे भी कर सकते हैं थोड़ा समयने अभी से बनाना है इतना बनाया है मैंने यहां से लिख की जहां हमारी गटाई खत्म हुई है बहां तक वोने साथ इंच तक बना है यह 5, 3, 2, 1 यहां पर हमारी गटाई खत्म हुई है बहां से हम नाप करेंगे इसका तो यह इतना बना है पौने साथ 7 इंच तक आप इसे बना लें और मैं इसमें आपको बताओंगे कि हमने इसकी गले की बैक गले की थोड़ी सी कटिंग करेंगे क्योंकि कई वार होता है कि यह हमें बैक साइड से गर्दन में लगता है तो अगर हम थोड़ी सीस में कटिंग दें तो बिल्कुल यह सही आएगा उसके बाद हमारी जो बटन पट्टी है उसके साथ हम इसे स्टिच करेंगे तो अब देखेंगे कि हमारा थोड़ा सब बनने को रह गया है चार-पांस इलाईया आप इसकी बनेंगी आगे तो हम इसकी गटाई कैसे करेंगे तो यह दिखी एक फंदा इसमें जा रहा है एक सो एक फंदा है टोटल यह देखिए तो हमने दोनों साइड से पांच तीन दो एक की कटिंग की है पांच तीन दो एक हमारे ग्यारा फंदे जो है वो काम हुए है एक साइड से दोनों साइड से मिलाके हमारे 22 फंदे काम हुए है तो 79 बचे हमारे फंदे दोनों साइड कटिंग करके यह हमारे फंदी जो है 79 फंदे हैं चिलाई में यह दिखिए 100 फंदा बॉर्डर में आप इसके बाद फंदे बढ़ा वी सकते हैं बढ़ाना चाहो तो मैंने इसमें कोई फंदा नहीं बढ़ाया है सिर्फ एक फंदा बढ़ा हमारा 101 फंदा यहां पर आप 110 फंदे रख सकते हैं 10 फंदे यहां बॉर्डर के बाद बढ़ा सकते हैं और फिर यह बुना है 19 इंच यह बॉर्डर से लेकर मुंड़े की घटाई तक 19 इंच बुना है इसे और फिर यहां से कटिंग की है पांच तीन दो एक की दोनों साइड इस साइड भी पांच तीन दो और एक बागी के फंदे सीधे सीधे बना लिए हैं अब हमारे फंदे जो हैं 270 इस साइड भी और ऐस बैट साइड एक साइड भी जबें दो नहीं काइड करीगे तो थोड़िए सी हमने कटिंग करनी है अइस इस साथ फंदे गटाएंगे और फिर हर थीज़क प्यotब एक यहांत इस साइड गटाएंगे ऻना है यह भंदे यहां तक बूंढ लिए हैं 22 फंदे दो, चार, छे, आठ, तस, बारा, चोदा, सोला, ठारा, बीस, और बाइस 22 फंदे हमने तीरे के रखने हैं और प्लस तीन की कटिंग करनी है दो और एक, तीन, दो, एक बहां तक बना लिए हमने 22, 23, 24, 25, 27, 28, 28 फंदे यह वाले और 28 फंदे इस साइड यह रखे हैं 22 फंदे तीरे के और तीन दोए की कटिंग के बोवीस में रख लिए और बाकी के फंदे हैं हमारे सेंटर में आप क्या करेंगे यह जो फंदे हैं सेंटर के इन्हें बाइंड ओफ कर देंगे किदो कर देंगे बोप का गए की यह वर गप कर दोए किस्पव ए कर दोए बोवीस में प्लबसे और 29 फंदे प्लबसे अजिए ऑाटिग डेंगे यह अवाट वाट के पी वाट्न आप पंदे हैं यह फंदे सारे गटा दिए हैं एक साथ अब यह वाली रोजों है सीधी बुनेंगे यह अलग से बुनेंगे यह वाला और यह अलग से बुनेंगे तो एक साइड का मैं आपको बना के बताती हूं सीधी सिलाए सीधी डाल लेंगे उल्टी चलाए उल्टी जो भी आपने बुनाए डाली हूं आप सीधी बुन लें फिर उल्टी फिर यहां पर गटाए करेंगे अब क्या करेंगे सीधी साइड आगे तीन फंदे गटाएंगे दो कोई कठा बुनेंगे एक ये दो तीन तीन फंदेग साथ बनाए अब ये सारे फंदेग सीधे और उल्टी साइड से उल्टी बनाए अब दो फंदेग बटाएंगे एक और ये दो फिर ये सलाई बुल लेंगे उल्टी साइड से बनाए अब एक फंदा गटाएंगे दो कोई कठा बुन देंगे तो मारा ये एक फंदा काम हो गया ये तीन दो एक कठिंग हो जुकी है ये बाइस फंदे मैंने रखे हैं यहां पर अगर आपके फंदे जादा हैं आप हेल्थी हैं नोर्मल साइज की स्वेटर बना रही हूँ तो आप यहां बाइस से लेके ठाइस तक अठाइस फंदे रख सकते हैं तो आप उस हिसाब से आप इसकी कठिंग करें तो ये कठिंग जो होती है बैक साइड की बिलकुल कम होती है देखिए और फिर हमारी बटल पट्टी यहां चुड़ेगी और ये तीरे जो हैं अगले हमारे भाग के साथ यहां पर अटैच होंगे तो मैं आपको पार्ट में सारी बिताऊंगे कि किस तरह से हमने आगे इन्हें जोइंट किया और यहां बटन पट्टी को हमने जोड़ा तो ये मैंने धागा यहां तक कर लिए यूजी से आप यहां पर हम कुछ नहीं करेंगे इस साइट के जो फंदे आप इन्हें गटाएंगे जैसे हमने उस साइट से गटाएं वैसे हम इस साइट से भी गटाएंगे तीन दो ये टोटल छे सिलाईयों में हमारे फंदे घटे हैं सीधी और उल्टी सिलाईय हमारी यहां जोइंट करेंगे दागा और इस साइड उल्टी साइड से बुनेंगे जो भी हम डिजाइन डाल रहे हैं उसी तरीके से बनाते जाएंगे आगे अब हम दो फंदे घटाएंगे दो को एकठा बुना एक फंदा काम हुआ फिर दो को एकठा बुनेंगे दो फंदे काम हुए यह मैंने इस साइड से भी बना लिया है यह थोड़ी सी कटिंग हमारी हुई आप ऐसे भी नाव सकते हैं दो उंगल तक इतना बनाना हमने से जादानी बनाना थोड़ी सी कटिंग लगते इसमें बटन पट्टी भी आएगी इतनी चोड़ी हमारी इस तरीके से यह हमारे 22 फंदे हैं और इस साइड भी 22 फंदे हैं जो कि हम फ्रंट भाग के साथ इसे जॉइंट करेंगे तो यह बैक का भाग जो है बहुमारा त्यार हो चुका बनके जुरूरी नहीं आप बैक साइड में इस तरह से कटिंग डालें आप सिंपल भी बना सक बाग के शायर गरूरी इस तरीके के साथ आप यह 22 फंदे रखें जब जोडेंगे आप आगले फ्रंट भाग के साथ और 22 फंद इस साइड से बाकी के फंदे जो हैं बटन पटि के साथ हो जाते हैं तो यह जिने कई बार प्रोब्लम होती है कि हमाई बैक की जो हैं वो हमें चूबता है पार्टी ये वाला जब हम बटन पट्टी भी बनाएंगे तो कम से कम डेर दो इंच की चोड़ी बटन पट्टी होगी तो हमारे ये गर्दन के साथ लगती है तो इसलिए मैंने आपको कटिंग बताई है कि इस तरीके से बने अगर हमारी स्वैटर तो हमें कोई प झा परे लेके साथ si तो हमारी संı रह मार के साथ रगः स्वाबंड जयू झाला जलने साथ झाला ग्टी सुन ऑला हमारी स्वै